हलो क्लास फोर्थ मैं आपकी टीचर दुइंदर को और आज हम साइंस का लास्ट चेप्टर इस बुक का लास्ट चेप्टर चेप्टर नंबर 16 रीड करने वाले हैं देखो इस चेप्टर नंबर 16 के बाद जो है आपका बुक फिनिश हो जाएगी तो chapter number 16 है force, मतलब जो ताकत लगाते हैं हम, work जो काम करते हैं और energy जो हमें body से food से मिलती है, ठीक है, force क्या होता है, जब भी आप किसी को खीचते हो या धका मारते हो, वो force होता है, force जो है, उसको हम कैसे, उसके effect से, अगर आप किसी चीज़ को धका मार रहे हो, तो वो हिल यहां पड़ा है, और अगर मैं इसको force लगा के यहां move करूंगी, तो यह जब धकन हिल गया यहां से, तो that means आपने इसको force लगा के हटाया, तो हम force को देख नहीं सकते, लेकिन यह धकन यहां से, यहां कैसे गया, उसका effect हम देख सकते हैं, effect on the force is to move an object, हम कैसे effect देख सकते है force का, या तो इसको move करो object को, या किसी चलते होए object को इसको रोक लो, तो हमें पता लगेगा हमने force लगाया है, it can also make a body move faster or slower and change its direction or movement, a force can push, pull, turn, lift, heavy, twist, squeeze, bend and break things, force हम किसी भी चीज़ के लिए लगा सकते हैं, इस pen को धकन को बंद करने के लिए force लगा रहे है, इसको खोलने के ल force लगा रहे हैं, तो हम किसी भी चीज़ का काम करेंगे, तो force apply करेंगे, types of forces कौन से हैं, we push, हम चीज़ों को धका मारते हैं, हम चीज़ों को खीचते हैं, हम चीज़ों को निचोडते हैं, तो force से और muscle force से उसको बोलते हैं, muscular force, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो, push, pull and squeeze, अब force of friction क्या होता है जब हम किसी ball को kick करती है और वो ball को kick करा वो ball आगे चलते चलते यहां पर रुख गई It is because an opposite force opposing force called force of friction यह force of friction होता है जब वो इस ball और इस जमीन के उपर apply होता है तो वो force of friction कहलाता है A ball goes a long way on a smooth surface अब कोई plain surface होगा अगर कोई marble का floor है उसके उपर आपने ball को फेका वो चलती जाएगी थोड़े time तक और फिर बाद में रुकेगी लेकिन अगर आप किसी rough surface पे अगर किसी road पर आप उसी ball को फेक रहे हो तो वो जल्दी रुक जाएगी तो जितना rough surface होगा उतना friction जादा होगा उतना जोर आप जादा लगाओगे उसको move करवाने के लिए जितना plain surface होगा मतलब less rough surface होगा उतना आपका friction less होगा ठीक? we can easily write on the rough blackboard then a smooth one हम rough blackboard पे नहीं लिख पाते हम smooth blackboard पे जल्दी से लिख पाएंगे friction जो है हमें लिखने के भी use में आता है but friction does not allow machines to move smoothly तो friction की वज़े से जो है machines smoothly काम नहीं करती हमें क्या करना पड़ता है हमें oil या grease लगानी पड़ती है अपने machines के parts को ताकि वो काम अच्छे से कर सके rough grooves are made on the surface of tires अब आपने tires देखे होंगे गाडियों के उस पे ऐसे design बना होता है ठीक है वो है grooves उस design को बोलते है grooves अब वो बना होता है वो क्यों बना होता है ताकि वो slip ना हो road पर गारी slip ना हो अगर यह grooves नहीं होंगे plane हो जाएगा तो brake नहीं लगेगी tire को अब यहाँ पर next line है we can sleep and fall on the road if our shoes have smooth shoals अगर जूतों के नीचे भी आपके design बने होती है अगर आपके जूतों के नीचे design नहीं बने होंगे तो आप slip कर जाओगे कभी आपने देखा होगा आपकी चपल घिस जाती है नीचे से plane हो जाती है तो वो plane चपल क्या होती है उससे आप फिसलना शुरू हो जाती है जब तक वो चपल के नीचे design होंगे वो आप फिसलोगे नहीं therefore the sole is made somewhat rough spikes are made specially in the soles of shoes worn by some players and athletes जितने भी players होते है या जो athletes होते है जो खेल खेलते हैं जितने भी उनके shoes में यहाँ पर देख सकते हो उनके shoes में इस तरह से spikes बने होते हैं इन spikes की वज़े से फिसलते नहीं है जमीन पर या जो भी floor होता है उसके ओपर grip पकड़ते हैं ये shoes ठीक? force of gravity all subjects are attracted towards the earth because of a pull by earth सारे objects जितनी भी objects को आप उपर की तरफ एको गए न वो नीचे जमीन की तरफ आएंगे वो जमीन की तरफ क्यों आते हैं? क्योंकि force of gravity है the amount of force depends upon the heaviness of the object अब जितना भारी object होगा उतना जल्दी नीचे जमीन पर आएगा जितना हल्का object होगा उतना कम या slow time पर नीचे आएगा the amount of gravitational pull is called its weight तो जितना gravitational खिचाव होगा जितना जमीन का धर्ती का खिचाव होगा वो उसका weight की उपर depend करेगा next है magnetic force experiment है suspend an iron nail from a stand with the help of a thread इस तरह से एक stand ले लो धागा और धागे से एक कील को बांद दो अब उसके पास आप magnet को ले कर जाओ तो क्या होगा nail जो है वो कील जो है इसकी तरफ आना शुरू हो जाएगी इस magnet की तरफ आना शुरू हो जाएगी क्यों? क्योंकि magnet force जो है अब दो बैलून्स लो उनमें हवा भर लो अब उन बैलून्स को दोनों को गरम कपड़ों के उपर रब कर लो तो जब आप इन दोनों बैलून्स को पास में लेकर जाओगे ना वो एक दूसरे से दूर भागेंगी यह activity आप घर पे करके देखोगे क्योंकि आज कल सरदियां का time है आपने गरम कपड़े पहने होती हैं तो दो बैलून्स लोगे दोनों बैलून्स को हवा भर कर उनके साथ धागा बांद लो और दोनों बैलून्स को आप वुलन कलोथ के उपर रब करोगे रब करने के बाद उनको एक दूसरे के पास लेकर जाएंगे तो देखना कि वो एक दूसरे से दूर कैसे भागेंगे force of bionc अगर आप किसी खाली मग को या किसी लकडी के तुकडे को पानी में अंदर की तरफ धके लोगे तो वो एकदम से बाहर आ जाता है क्यों आता है क्योंकि उसमें bionc force होता है पानी में bionc force होता है weight of the water displaced by the object if the weight of an object is equal अगर weight उस object का weight equal होगा या less होगा उस पानी के force से तो वो float करेगी float का मतला वो चीज तैरेगी और वो कब डूब जाएगी चीज? अगर उसका weight जादा होगा पानी में कोई पत्थर डालोगे तो वो डूब जाएगा क्यों डूब जाएगा? क्योंकि पत्थर का weight जादा है पानी का weight कम हो जाएगा पानी के tub के उपर अगर आप mug को रखोगे वो तैरेगा क्यों तैरेगा? क्योंकि पानी का weight जादा है mug का weight कम है ठीक, यहाँ पर bio and force खतम हो गया अगला topic है work force can move और stop a moving object हमने यह देख लिया कि पाकत से हम किसी भी चीज़ को चला सकते हैं या चलती ही चीज़ को रोक सकते हैं लेकिन जब force को हम use करते हैं object moves and object through a distance work is done उसको move करने के लिए किसी भी object को move करने के लिए तो वो worked कहलाता है अगर object move नहीं होता greatest push और pull से तो इसका मतलब काम नहीं हुआ work का मतलब काम अगर धका लगाने से या खीचने से वो object नहीं हिला तो इसका मतलब वहाँ पर कोई काम नहीं हुआ work done is equal to force multiplied by distance move कितने force से कितना distance move किया वो आपका work done निकालेगा when a force moves an object a long distance more work is done than moving a short distance अगर आप जोर लगाते हो और कोई object long distance पर गया तो आपका work done हो गया छीक work is done when a football is kicked अगर आप किसी भी फुरुकी होई football को force लगाते हो kick मारते हो तो वो दूर चली जाती है एक bird fly करता है sky में you are walking with your school bag तो इसका मतलब यह आप सारे काम कर रहे हो क्योंकि आप एक जगा से दूसरी जगा move कर रहे हो या चीजों को move कर रहे हो अब हम पढ़ेंगे machines कोई भी टूल कोई भी ऐसा टूल जो हमारे काम को easy बना दे उसको simple machine बोलते है simple machine जो है change करता है direction of force other increase the speed of work मतलब force से direction change हो जाती है और काम जल्दी हो जाता है तो simple machine से हमारा जो काम है easy हो जाता है अब हम बात करेंगे energy energy is the capacity to do work कितना काम आप करते हो वो आपके energy पर depend करता है the amount of work कितना काम आपने किया ठीक है किसी object पर आपने कितना काम किया is called the energy of that object when bullock pull a cart जब दो bell एक bell गारी खीचती है तो the energy of moving bullocks produce a force this force makes a cart move अब ये bell जो है अपनी ताकत लगाएंगे तभी तो ये गारी खीचेंगे the bullock had the capacity to do work which has put to use by exerting a force of pull तो इनकी ताकत से ये गारी खीची तो इनोंने क्या ताकत ली energy अपनी energy से वो ताकत लगाई और ताकत से ये गारी खीची is called energy forms of energy क्या है अलग लग तरह की forms of energy है जैसे mechanical energy है जो push और pull चीजों को push और pull काम करने खीचने और धकेलने के काम जो यूज होता है muscular energy, falling water energy and wind energy are included in it work like moving of a bicycle or watch swimming extra are caused by mechanical energy आप bicycle चला रहे हो ठीक है आप swimming कर रहे हो इसका मतलब आप mechanical energy यूज कर रहे हो mechanical energy makes the machines move चीजों को move कराते हैं before any kind of energy can be used to do some work the energy must be changed into mechanical energy तो किसी भी energy को change करने से पहले वो energy mechanical change में होगी solar energy जो sun से मिलती है हमें energy solar energy is the energy of the sun rays उसमें light energy होती है sun की rays में light energy होती है और sun की rays में heat energy होती है sunlight जो है वो electricity में change की जाती है sunlight की जो energy है solar energy जो है उसको electricity में change किया जाता है हम दिन में चीजों को कैसे देख पाते हैं light की वज़े से sun की light की वज़े से heat of the sun rays is used in solar cooker solar cooker में sun की rays use होती है और उससे पानी गरम होता है या खाना बनता है heat energy is also obtained from burning fuels heat energy हमें और कहां से मिलती है जब कोई चीज़ें जलती है तब भी हमें heat energy मिलती है heat energy changes into mechanical energy heat energy जो है mechanical energy में change होती है तो कौन सा काम होगा? engines और machines move होगी all food chains contain chemical energy जितने भी food chains चलती है वो chemical energy से चलती है when we eat this food जब भी हम खाना खाते हैं वो किसमें change हो जाता है? muscular energy में और muscles move to do mechanical work जब हम अपनी muscles का use करते हैं तो हम कोई mechanical काम करते हैं a torch have cells, torch में cells पड़ते हैं वो जो cells हैं वो क्या काम करते हैं? वो chemical energy का काम करते हैं और यह जो chemical energy है वो किस में change हो जाती है? वो electricity में change हो जाती है फिर वो electricity में जब change हो जाती है तो उस torch में से light energy यूज़ करते हैं clear? इसके बाद electric energy और electricity is used to do many work in this era इरा का मतलब इस time में, इस modern time में, electric energy और electricity हम बहुत ज़ादा यूज करते हैं, electric energy can be changed into, अब electric energy को हम किस किस चीजों में change करते हैं, mechanical energy में, heat energy में, light energy में, magnetic और sound energy में change करते हैं, it makes machines, इस electric energy की वज़े से machines चलती हैं, heaters operate होते हैं, bulbs जलते हैं, tape recorders चलते हैं, videos record होती हैं and produce sounds and pictures, सारा electric energy का काम है ये, और यहाँ पर आपका chapter number 16, finish होता है, अगर कहीं कोई doubt हो, then do message me on my whatsapp number, यहाँ पर आपके summary points हैं, इसको आप फटा फट से read करेंगे, और then tick the correct answers, छीक, इसके बाद second question है, third question, give reasons notebook में, answer the following questions notebook में, और tick the correct book में करेंगे, and यहाँ पर जो है, sixth और seventh question जो है आपका book में होगा, और sixteenth chapter यहाँ पर finish हो गया, chapter को read करो, कहीं कोई doubt हो, message करो.